हेलो स्टूडेंट्स, vedic mathematics की बेसिक लेवल के chapter two addition base ten to eighty के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज़ में हमारे पास ये चैप्टर नंबर टू है जिसमें हम एडिशन सीखेंगे विद बेस टेन टू एटी लेके। हम सिंपल जो एडिशन है हम करते ही आए हैं, वैदिक तरीके से हम इसको कैसे करना है वो समझिए। सपोज हमारे पास फिफ्टीन एंड सेवनटीन दो नंबर्स को हमने ऐड करना है। देखिए यहाँ पे आपने दो चीज़ों का ध्यान रखना है, base and complement, base and complement यहाँ पे इस नंबर के साथ में। अब बेस क्या होगा, one two nine, one two nine जो हमारा बेस है that is ten, eleven to nineteen हमारा बेस जो होगा वो ट्वेंटी होगा, ट्वेंटी वन टू ट्वेंटी नाइन हमने जो बेस लेना है वो थर्टी लेना है, थर्टी वन टू थर्टी नाइन हमने फोर्टी लेना है एंड सो ऑन। ऐसे ही हमने आगे बेस लेना है। कॉम्प्लीमेंट हम पिछली वीडियो में सीख चुके हैं। अब यहाँ पे आपने बेस, बेस हमारे पास क्या होगा, इलेवन टू नाइनटीन में हमारे पास बेस कितना है, ट्वेंटी है, तो बेस आपने टू लेना है, यहाँ पे ये टू लिख दिया हमने, ठीक है, क्योंकि हमने टेन डिजिट पे लिखा है तो ट्वेंटी हो गया। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, सेवन का अगर हम कॉम्प्लीमेंट लें, सेवन का कॉम्प्लीमेंट, सेवन का कॉम्प्लीमेंट यूनिट डिजिट में टेन के हिसाब से सेवन का कॉम्प्लीमेंट कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। सेवन का कॉम्प्लीमेंट थ्री। दो चीज़ें देख लिया आपने, बेस देख लिया टू है, कॉम्प्लीमेंट देख लिया आपने थ्री है। अब आपने क्या करना है, दो स्टेप होंगे, इनको प्लस कर देना है और इनको माइनस कर देना है। हमारे पास बेस ऐड हो जाएंगे और जो कॉम्प्लीमेंट है वो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। One plus two three, five minus three two, that means fifteen plus seventeen gives thirty two. बहुत इंटरेस्टिंग मेथड है। चलिए एक और करते हैं। नेक्स्ट कोई क्वेश्चन ले लेते हैं हम। सपोज हमने ले लिया थर्टी फाइव एंड फोर्टी सिक्स, इन दोनों को हमने ऐड करना है। क्या करेंगे हम, दो चीज़ें लेनी हमने, base and complement, base and complement. अब यहाँ पे अगर हम बेस देखें forty six to forty one to forty nine, हमारा बेस कितना होगा फिफ्टी, सो फिफ्टी के नाम का हम क्या लेंगे, यहाँ पे क्या लेंगे हम फाइव, सिक्स कॉम्प्लीमेंट क्या होगा? Ten minus six that is four. Step क्या था? इन दोनों को ऐड कर दीजिए, बेस को हमने इसमें ऐड कर देना है, कॉम्प्लीमेंट को इसमें से क्या कर देना है? माइनस कर देना है। बहुत ही आसान सा है। Three plus five eight, five minus four one, that means thirty five plus thirty five plus forty six is equal to eighty one. तो आपको बहुत इंटरेस्ट आ रहा होगा, हम किसी दूसरे मेथड से एडिशन करना सीख रहे हैं। ये छोटी-छोटी, मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, छोटी-छोटी बूंदों से ही सागर बनता है। ये चीज़ें आपको आगे जाके बहुत ही काम आने वाली हैं। एक दो क्वेश्चन और कर लेते हैं। सपोज कीजिए यहाँ पे जो ये वैल्यू है ये इससे छोटी रह जाए, फिर क्या करें हम? हमने किया 23 एंड 34, सपोज हमारे पास ये हो गया। अब हमने इनका एडिशन करना है, तो क्या चाहिएगा हमें? बेस एंड कॉम्प्लीमेंट। तो 34, 31 टू 39 हमारे पास बेस कितना? 40, तो 40 का यहाँ पे क्या आ जाएगा? 4 हो जाएगा। कॉम्प्लीमेंट जो 4 है, complement 10 minus four that is 6, कितना हो गया? 6 हो गया। अब हमने क्या करना है, इन दोनों को ऐड करना है और इनको सब्ट्रैक्ट करना है। तो आपने हमेशा, हमने यहाँ पे पहले एडिशन कर लिया, आपने हमेशा पहले सब्ट्रैक्शन करना है। क्या 3 में से 6 माइनस हो सकता है? नहीं हो सकता है। सब्ट्रैक्शन का हम आगे फॉर्मूला और भी आगे भी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए 3 ज़्यादा हो गया, यहाँ से 1 लेंगे हम, thirteen, thirteen minus six that is equal to seven and one plus four कितना हो गया? 5 हो गया। So twenty three plus thirty four is equal to fifty seven. तो आपने एक अलग तरीके से एडिशन करना सीखा है, वैदिक तरीके से, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है। चलिए, ये था आपका एडिशन बेस 10 टू 80। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक, अ, आप लोगों के लिए सीट, अ, दी है, आप उसको डाउनलोड करें, पीडीएफ, अ, का लिंक दिया है, उसको आप डाउनलोड करें और बच्चों को घर पे करवाएं, या अगर बड़े बच्चे हैं तो वो खुद करें, ताकि आपकी इनकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। चलिए, इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में अगले किसी न किसी ट्रिक के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।